सभी बच्चों को नमस्कार। बात हो रही है सिंगेज कैलकुलस की, जिसके चैप्टर 5 Application of Derivatives की हम बात कर रहे हैं, जिसकी Concept Application Exercise 5.1 की हम बात कर रहे हैं। तो देखते हैं उसका नेक्स्ट क्वेश्चन। ये इसका नाइन्थ क्वेश्चन क्या कहता है, हम क्वेश्चन पढ़ते हैं तब तक आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन आ रहा होगा। क्वेश्चन कहता है डज there exist line या lines which is are are, मतलब एक होंगी तो लाइन और ज़्यादा होंगी तो लाइंस, एक होगी तो इज, ज़्यादा होंगी तो are, tangent to the curve y is equal to sin x at x one y one and normal to the curve at x two y two, question mark. वो जरा समझने की कोशिश करिए। कहते हैं क्या y is equal to sin x एक कर्व है, कोई एक पॉइंट x one y one पर एक टेंजेंट है और वो दूसरे पॉइंट x to Y to पर नॉर्मल हो सकता है। नहीं बात समझ में आई, चलो नहीं समझ में आई तो समझ लेते हैं। देखिए एक्चुअली में ये लफड़ा ये है कि भाई साइन एक्स का ग्राफ तो आप जानते हो, ये साइन एक्स का ग्राफ है, हम्म, ये साइन एक्स का ग्राफ है, जानते हो, है ना। ये जीरो होता है, ये पाई होता है, ये टू पाई होता है, ये पाई बाई टू होता है, ये थ्री पाई बाई टू होता है, ये ग्राफ होता है, हम जानते हैं। इधर भी निगेटिव में भी आता है। कहते हैं मान लीजिए एक पॉइंट है यहाँ पर x one y one, x one y one, यहाँ पर आपने टेंजेंट खींची, ऐसे खींची टेंजेंट, और यहाँ पर वो नॉर्मल है, यहाँ पर वो नॉर्मल है एक्स टू वाई टू। क्या ऐसा हो सकता है? कोई ऐसा पॉइंट जिससे खींची गई टेंजेंट सामने वाले इसी कर्व पे किसी और पॉइंट पे नॉर्मल हो? ये आपसे कह रहा है कि यह ऐसा हो सकता है क्या, जरा समझने की कोशिश करो। मैंने कहा ठीक है, हो सकता है। देखो पहली बात, अगर ऐसा होगा, मैं इस पॉइंट को P मान लेता हूं, इस पॉइंट को Q मान लेता हूं। मैं P point पर टेंजेंट का स्लोप निकालूं और Q point पर नॉर्मल का स्लोप निकालूं, तो क्या दोनों सेम है कि नहीं है? भाई वही तो लाइन है ना, वही टेंजेंट, वही स्लोप, वही यहां पर नॉर्मल बन गई जाकर के, <coughs> तो लाइन तो सेम है ना। तो P point पर जो टेंजेंट का स्लोप होगा वही नॉर्मल का स्लोप होगा। मतलब ऐसा हो सकता है क्या? तो मैं ऐसा करने की कोशिश करता हूं और देखता हूं अगर ऐसा होता है तो कंडीशन क्या आती है, और कंडीशन आती है तो उससे क्या सॉल्व होता है। तो हमने कहा देखो पहले एट P के बारे में बात कर लेते हैं। P को क्या माना, एक्स वन वाई वन, तो और कर्व का इक्वेशन क्या है, y is equal to sine x. तो पहले तो आपको d y by d x निकालना पड़ेगा, क्या आएगा, कॉस एक्स, और आपको निकालना पड़ेगा d y by d x at the point x one y one, तो वो आएगा कॉस एक्स वन। ये आपका एम वन हो गया, slope of tangent, slope of Tangent at P. समझ में आई बात नहीं आई? ठीक, एक ने लिखा था, किसी स्टूडेंट ने जो भी लिखा हो, वेरी पुअर राइटिंग, अब क्या बताएं, बहुत जल्दी लिखते हैं, कोशिश मैं कर रहा हूँ। अच्छा, क्यू पॉइंट पे पहले हम टेंजेंट का स्लोप निकालेंगे, फिर नॉर्मल का स्लोप निकालेंगे। एट क्यू, जरा क्यू के बारे में बात कर लेते हैं। क्यू का कोऑर्डिनेट है एक्स टू वाई टू। जब मैं d y by d x at x two y two निकालूंगा तो क्या मैं कह सकता हूं ये वैल्यू कॉज एक्स टू आएगी? आप कहेंगे हाँ कह सकते हो। ये क्या आएगी? स्लोप ऑफ टेंजेंट आएगी ना, टेंजेंट एट क्यू, यानी ये वाली जो टेंजेंट लाइन है इसकी स्लोप आएगी ना। तो आपको नॉर्मल की स्लोप चाहिए, slope of normal at Q, तो slope of normal at Q अगर निकालें, उसका नाम फिलहाल मैं एम टू मान लेता हूं, तो क्या मैं कह सकता हूं कि minus one upon cos x one आएगा, ये आएगा ना। अच्छा ये बताइए, इस पॉइंट की टेंजेंट इस पॉइंट का नॉर्मल सेम है, तो क्या मैं कह सकता हूं कि जो आपने इसका स्लोप एम वन निकाला है और इसका स्लोप जो एम टू निकालना है दोनों सेम है? As m one is equal to m two है, आप कहेंगे सही आप कह रहे हो, as m one is equal to m two है, तो यानी कि cos x one is equal to minus one upon x two है, अपान कॉज एक्स टू आएगा। यानी अगर मैं ये मान लूं कि ये वाली लाइन इसकी टेंजेंट है तो इनके स्लोप बराबर होंगे। ठीक, चलिए बराबर करते हैं, देख, देखो क्या आता है। यानी एक कंडीशन ये आ गई कि cos x one is equal to minus one upon cos x two, यानी एक कंडीशन ये आ गई कि cos x one into cos x two is equal to minus one, ये पहली कंडीशन तो ये आ गई। क्या मैं सही कह रहा हूँ? तो आप कहेंगे आप, आप क्वेश्चन लगाते रहो, आप सही कह रहे हो, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और देखो जरा ध्यान से, इसको अगर एक चीज़ हम ये करें कि भाई cos x one is equal to minus one upon cos x two, ये इस लाइन का स्लोप है और इस लाइन का slope y two minus y one upon x two minus x one भी तो होगा, y two minus y one upon x two minus x one होगा नहीं होगा? होगा ना। अच्छा y two minus y one एक और कॉन्सेप्ट समझिएगा। कॉन्सेप्ट ये है कि भाई एक्स वन वाई वन कहाँ पर लाई करते हैं? कर्व पर, और कर्व का इक्वेशन क्या है? वाई बराबर साइन एक्स, तो वाई वन को हम साइन एक्स वन ले सकते हैं और वाई टू हम साइन एक्स टू ले सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो यानी कि मेरे पास जो कंडीशन आई है, अगर जिस प्रकार के डायग्राम दिखा रहा है, अगर इस प्रकार का हम मान लें, तो कंडीशन ये आई है कि cos x one is equal to minus one upon cos x two is equal to Sine x two minus sine x one upon x two minus x one, ये कंडीशन आ रही है, ठीक है। तो इस कंडीशन से पहली कंडीशन तो इससे निकालेंगे तो ये आएगी, एक तो बाई क्वेश्चन वन, एक ये कंडीशन आ रही है cos x one into cos x two is equal to minus one, एक तो ये कंडीशन है। ये कंडीशन किन शर्तों पे आएगी, cos x one is equal to cos x two minus one कब आ सकती है भाई, देखो ध्यान से, इसका मतलब ये, ये वन हो और ये माइनस वन हो तब माइनस वन आएगा, है ना, और या ये माइनस वन हो ये वन हो तब माइनस वन आएगा। यानी कि अगर एक्स वन की वैल्यू जीरो हो और एक्स टू की वैल्यू पाई हो, या एक्स वन की वैल्यू पाई हो और एक्स टू की वैल्यू जीरो हो, ये दो कंडीशंस ऐसी हैं जो आपको ये बताती हैं कि भाई ये इन कंडीशंस पे ये, ये आपका फुलफिल होगा। सही करो मैं, ठीक है। अच्छा, दूसरी कंडीशन क्या आ रही है, जरा यहाँ पे देखो, आपने कहा इसको जरा सॉल्व करने की कोशिश करो, ये क्या कह रहा है, देखो ध्यान से। अगर मैं कहूँ x one is equal to zero तो साइन एक्स वन का मान जीरो हो जाएगा, साइन जीरो जीरो होता है, और एक्स टू की वैल्यू पाई लिखता हूं, अगर ये कंडीशन में लेके चलूं कि एक्स वन जीरो है और एक्स टू पाई है, तो साइन एक्स वन का मान और साइन एक्स टू का मान दोनों जीरो आने वाले हैं, ठीक। और x one x two zero कब होगा, एक्स वन का मान जीरो हो तब जीरो होगा, पाई हो तब जीरो होगा, टू पाई हो तब जीरो होगा, थ्री पाई हो तब जीरो होगा, यानी एक्स वन आपका एन पाई होगा। यानी जो आपके ये पॉइंट्स है ना एक्स वन एक्स टू, वो एक्चुअली या तो यहाँ होंगे या तो यहाँ होंगे या तो यहाँ होंगे, ये यहाँ पर पॉइंट नहीं हो सकते, नहीं समझे। X one zero, x one क्या है, एंगल है ना भाई, एक्स वन ये है, वाई वन ये है, तो एक्स वन ये एंगल ही तो है, आप एक्स वन एक्स टू मान रहे हो, जो एक्स इस कोऑर्डिनेट पे मान रहे हो ना, तो इस कोऑर्डिनेट पे आप एंगल मान रहे हो ना, तो एंगल क्या हो सकते हैं, जीरो हो सकते हैं, पाई हो सकते हैं, टू पाई हो सकते हैं, और इस पॉइंट पर कोई भी टेंजेंट ऐसी नहीं हो सकती है जो कि, क्योंकि इस पॉइंट पर ऐसा संभव नहीं है, इस पॉइंट पर जो टेंजेंट होगी वो नॉर्मल नहीं होगी। तो आप कहेंगे कि इन पॉइंट्स पर जो टेंजेंट होगी that can not be the normal of the curve, so this condition is not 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 possible. समझ में आई बात नहीं आई? इसको कर लीजिएगा, ये अच्छा क्वेश्चन था, टेक्निकल क्वेश्चन था। तो this is the question of ninth of concept application 5.1। Next in the next video. नमस्कार।